नमस्कार, आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है न्यूज़क्लिक के शो डेली राउंडअप में। आइए देखते हैं आज की विशेष खबरें। 29 नवंबर से रोज संसद पहुंचेंगे किसान, एसकेएम की घोषणा। कासगंज में मुस्लिम युवक की पुलिस हिरासत में मौत। त्रिपुरा हिंसा पर एडिटर्स गिल्ड आईडब्ल्यूपीसी ने की यूएपीए वापस लेने की मांग। दिल्ली में छठ मनाने से रोकने के लिए यमुना घाट पर बैरिकेडिंग। और आखिर में हम बात करेंगे देश में 24 घंटे में कोरोना के 11,000 से ज्यादा नए मामले। मंगलवार को एक लंबी बैठक के बाद संयुक्त किसान मोर्चा ने ऐलान किया है कि दिल्ली में सिंघू, टिकरी और गाजीपुर बॉर्डर से किसान संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान 500 की संख्या में रोज संसद की तरफ ट्रैक्टर मार्च करेंगे। संयुक्त किसान मोर्चा 40 से ज्यादा किसान संगठनों का साझा मंच है जो तीन कृषि केंद्रीय कृषि कानूनों का विरोध कर रहा है। इस विरोध प्रदर्शन को अब एक साल होने वाला है। 26 नवंबर को प्रदर्शनों को का एक साल पूरा होने के उपलक्ष्य में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और राजस्थान से हजारों किसान राष्ट्रीय राजधानी में प्रदर्शन स्थलों पर पहुंचेंगे ताकि तीनों केंद्रीय कृषि कानूनों के विरोध को तेज किया जा सके। एसकेएम के नेताओं ने बताया कि दूर दराज के राज्यों में ऐतिहासिक प्रदर्शनों की पहली सालगिरह राज्यों की राजधानियों में बड़ी रैलियां आयोजित कर मनाई जाएंगी। अगली खबर उत्तर प्रदेश के कासगंज से है, जहां एक 21 साल के मुस्लिम युवक अल्ताफ की पुलिस हिरासत में मौत हो गई। एक तरफ उत्तर प्रदेश पुलिस ने दावा किया है कि अल्ताफ ने अपनी जैकेट में लगी डोरी से बाथरूम के नल पर लटक कर खुदकुशी की है। वहीं अल्ताफ के पिता का आरोप है कि उनके बेटे की मौत में पुलिस का हाथ है। मीडिया से बात करते हुए युवक के पिता ने बताया कि पुलिस ने उनके बेटे पर एक लड़की को भगाने का आरोप लगाया था, जिसके बाद उन्होंने खुद उसे पुलिस के हवाले किया। 24 घंटे बाद अल्ताफ की मौत की खबर आई। इस घटना के बाद एक बार फिर से उत्तर प्रदेश पुलिस पर गंभीर सवाल उठने लगे हैं।
मैंने आठ बजे अपने बच्चे को पुलिस वालों के हवाले किया है, मैंने खुद अपने घर में से।
कब?
कल आठ बजे।
किस मामले में पुलिस वाले पुलिस वाले आए थे आपको?
पुलिस वाले में लड़की के जो कह रहे थे कि ये शक है हमें, पुलिस अपने अपने बच्चे को हमारे दिए तो आरोप के चक्कर में, तो मैं उस बच्चे को मैंने अपने हाथों से पकड़ के दिया है बच्चे को, खुद अपने हाथों से।
फिर क्या हुआ?
और बच्चे को लेने के बाद में चले आए हैं ये लोग। मैं चौकी तक आया हूँ, चौकी से मुझे फटकार के भगा दिया गया है, मुझे चौकी से फटकार के भगा दिया गया है।
क्या बताया क्या बताया आज क्या बताया? चौबीस घंटे बीत जाने के बाद।
और आज 24 घंटे के बाद में ये मालूम पड़ रही है मुझे, मुझे फांसी लगा दी है मेरे बच्चे को।
किन लोगों ने फांसी लगाई?
अब ये पुलिस वालों के हवाले किया है मैंने तो यही मुझे तो मुझे तो उम्मीद है कि पुलिस वालों ने ही लगाई है।
क्या नाम है आपके बच्चे का? क्या कितनी उम्र है?
अल्ताफ इक्कीस साल।
कौन किस जगह लगाई है? फांसी किस जगह?
नदरई गेट चौकी से मैंने बच्चा दिया था अपना।
त्रिपुरा में हुई सांप्रदायिक हिंसा और उसके बाद वकीलों तथा पत्रकारों के खिलाफ की गई पुलिस की कार्रवाई को लेकर सीपीआईएमएल, आयसा और इंकलाबी नौजवान सभा ने बिहार की राजधानी पटना में सोमवार को प्रदर्शन किया। इस दौरान नेताओं ने यूएपीए के तहत वकीलों और पत्रकारों के खिलाफ दर्ज किए गए केस वापस लेने की मांग की। प्रदर्शन के दौरान नेताओं ने कहा कि संघ और भाजपा देश में हिंसा और नफरत फैला रही है और संविधान के खिलाफ भी है। उन्होंने कहा कि त्रिपुरा को मुसलमानों के कत्लेआम का गुजरात मॉडल बना दिया गया है। उन्होंने यूपीए कानून रद्द करने और त्रिपुरा में मुसलमानों पर हमले के दोषियों को सजा देने की मांग की। ये प्रदर्शन पटना स्थित बुद्ध स्मृति पार्क के पास किया गया और मांगों को उठाया गया। अब खबर छठ पर्व की। दिल्ली में यमुना घाटों पर छठ पर्व मनाने पर प्रतिबंध के बीच बुधवार को कालिंदी कुंज के निकट नदी के घाट पर लगी भीड़ को दिल्ली पुलिस के कर्मियों ने हटाया। दिल्ली के सोनिया विहार में यमुना घाट से पहले बैरिकेडिंग लगा दी गई, जिससे व्रती छठ पूजा करने के लिए घाट तक ना पहुँच सकें। कोरोना महामारी को देखते हुए दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी डीडीएमए ने यमुना घाटों पर छठ पूजा करने पर रोक लगाई हुई है। इस बीच भाजपा सांसद प्रवेश साहिब सिंह वर्मा बैरिकेडिंग तोड़ते हुए घाट पर छठ पूजा करने पहुँच गए। उनके साथ समर्थकों की भीड़ थी। बीजेपी सांसद मनोज तिवारी भी कालिंदी कुंज घाट पर का जायजा लेने पहुँचे थे। बता दें कि दो दिन पहले ही यमुना में जमा जहरीले झाग के बीच डुबकी लगाती महिलाओं का वीडियो वायरल हुआ था, जिसके बाद घाट पर छठ मनाने पर प्रतिबंध लगाया गया। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 10 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 11,000 से ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन 460 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब 12,000 मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में 955 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ तिरालीस लाख के करीब हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख इकसठ हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ सैंतीस लाख से ज्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर लगभग एक लाख चालीस हजार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 109 करोड़ 60 लाख से ज्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से करीब बावन लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।